हेलो स्टूडेंट्स, आज दिनांक 15 अप्रैल 2021 शिक्षा निदेशालय द्वारा सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत इतिहास पार्ट में आज वर्कशीट चार पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले आप अपना यहाँ पे नाम और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम ज़रूर लिखें। तो आज हम लोग फ्रांसीसी क्रांति के अंतर्गत चौथा वर्कशीट हल करेंगे। तो आइए अब हम लोग शुरुआत करते हैं, जिसमें सबसे पहले है, देखिए इसके पहले हम लोगों ने देखा कि फ्रांस जो था वो तीन स्टेट में बटा हुआ था, जिसमें प्रथम स्टेट पादरी वर्ग से संबंधित था और द्वितीय कुलीन वर्ग, और जो तीसरा स्टेट था जो कि परेशान था उसमें सभी व्यापारी, छोटे वाले और नौकर, हाँ, वकील, ये सारे लोग उसमें सम्मिलित थे और इन्होंने ही विरोध किया राजा का, और इन्हीं लोगों को सारे टैक्स देने होते थे। और जबकि जो पादरी और कुलीन वर्ग था इन्हें विशेषाधिकार मिले हुए थे और इन्हें कोई भी टैक्स नहीं देना होता था। तो आइए अब हम लोग आज देखेंगे सबसे पहले सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ चौरानवे इसके मध्य क्या हुआ था, उग्र गणरा गणतंत्रवाद का चरण माना जाता है सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ चौरानवे। तो सत्रह सौ नवासी की फ्रांस की क्रांति का भय यूरोप के अन्य देशों में भी फैलने लगा। जो फ्रांस की क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी में, उसका भय जो यूरोप के अन्य देश थे उसमें भी फैलने लगा। जो पादरी एवं कुलीन वर्ग फ्रांस से भाग गए थे उन्होंने क्रांति के विरुद्ध भावना फैलाई। क्योंकि तीसरे स्टेट ने विरोध किया था, क्रांति की थी, और ऐसे में जो फ्रांस के दो स्टेट थे जिसमें से एक पादरी वर्ग था और दूसरा कुलीन था, तो इसमें से ज़्यादातर लोग फ्रांस छोड़ के भाग गए थे और इन्होंने ही अन्य यूरोपीय देशों में जाके फ्रांस के विरुद्ध, गणतंत्र के विरुद्ध इन्होंने विरोध की भावना फैलाई। फ्रांस के क्रांतिकारी सिद्धांतों का प्रचार सारे यूरोप में होने लगा। ऑस्ट्रिया ने फ्रांस में राजतंत्र को समर्थन दिया। जो यूरोपीय देश ऑस्ट्रिया था उसने फ्रांस में राजतंत्र का समर्थन दिया। इसके विरोध में फ्रांस ने ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध घोषित कर दिया।
उन्होंने इसे निरंकुश राजाओं एवं कुलीनों के विरुद्ध जनता के जंग के रूप में मान लिया। वयस्क मताधिकार के आधार पर राष्ट्रीय कन्वेंशन का गठन हुआ। फ्रांस में क्या हुआ था कि वयस्क मताधिकार के आधार पर राष्ट्रीय कन्वेंशन का गठन हुआ। आइए अब देखते हैं नेशनल कन्वेंशन और आतंक का राज। देखिए 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे को नेशनल कन्वेंशन का प्रथम अधिवेशन हुआ। इसमें जैकोबिन और जीरोदिस्त दल प्रमुख थे। फ्रांस के दो प्रमुख दल थे, एक था जैकोबिन, ठीक, और दूसरा था जीरोदिस्त। जो जैकोबिन था उसका जो प्रमुख नेता था वो था रोबेस्पियर, और ये दल अनुशासित और संगठित थे और पेरिस पर इस दल का पूरा प्रभाव था। हाँ, जो दूसरा दल था जीरोदिस्त, ये जो दल था वो शिक्षित था और साथ में ये कुलीन वर्ग था, किंतु व्यावहारिक राजनीतिज्ञ नहीं थे ये लोग। इसके प्रमुख नेता थे मैडम रोला, विस्रो आदि। दोनों ही गुट गणतंत्र के हिमायती थे। विदेशी शक्तियों के विरुद्ध ये दोनों दल युद्ध का समर्थन करते थे। जीरोदिस्तों का मानना था कि क्रांति बहुत आगे जा चुकी है, उसका अंत होना चाहिए। जो जीरोदिस्त थे, क्योंकि ये कुलीन थे और इन्होंने शुरू से ही क्रांति का विरोध किया था, क्योंकि क्रांति का जो प्रभाव था, जो क्रांति हो रही थी कुलीनों और पादरियों के विरुद्ध हो रही थी, तो कहीं ना कहीं जो जीरोदिस्त था वो कुलीन था और इस वजह से वो इस क्रांति का अंत चाहता था। वे और अधिक सामाजिक समानता लाने के विरुद्ध थे। वे स्वतंत्रता पर अधिक जोर देते थे। वे जैकोबिन लोग समानता पर अधिक जोर देते थे तथा निम्न वर्गों के प्रति सद्भावपूर्ण रवैया रखते थे। अब देखिए नेशनल कन्वेंशन के समक्ष क्या-क्या कठिनाइयाँ थी उसके विषय में हम लोग देखेंगे।
क्रांतिकारियों ने सत्रह सौ बानवे में, कब? सत्रह सौ बानवे में घोषणा कर दी कि फ्रांस का गणतंत्र स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की भावनाओं पर आधारित है। जो फ्रांस के क्रांतिकारी थे, क्योंकि फ्रांस गणतंत्र बन गया था और वो वहाँ का जो सत्ता था वो कहीं ना कहीं तीसरे वर्ग के हाथ में था, और उन्होंने ये घोषणा कर दी कि गणतंत्र जो है समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व की भावनाओं पर आधारित है। इसका नुकसान क्या हुआ या इसका प्रभाव किस पे पड़ा? जो निरंकुश शासक थे यूरोप में, अन्य शासक जो निरंकुश थे, उन्हें ये चीज़ें बहुत बुरी लगी। इस घोषणा से यूरोप के निरंकुश शासक भयभीत हो गए, जो लुई सोलहवां की तरह थे, मतलब निरंकुश शासक जितने थे उन्हें ये चीज़ें अच्छी नहीं लगी, भयभीत हो गए। और फ्रांस की क्रांति फ्रांस की क्रांति न होकर पूरे यूरोप की हो गई। अतः यूरोपीय देश क्रांति के प्रसार को रोकने के लिए एकजुट हो गए। इंग्लैंड, हॉलैंड, ऑस्ट्रिया, प्रसा के एक गुट का फ्रांस के विरुद्ध निर्माण। अब जैसे यूरोपीय ऐसे कौन से देश थे जो फ्रांस के विरुद्ध एकजुट हुए, तो उसमें इंग्लैंड, हॉलैंड, ऑस्ट्रिया और प्रसा, ये देश ऐसे थे जो फ्रांस के विरुद्ध एकजुट हो गए। और इसका प्रभाव क्या हुआ कि फ्रांस कई जगहों पर इन देशों से पराजित हुआ। नेशनल कन्वेंशन ने एक प्रस्ताव पारित कर राजतंत्र को समाप्त किया और गणतंत्र की स्थापना की। राजा पर देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया और मृत्युदंड की सजा दी गई। और इस तरीके से जो लुई सोलहवां था उसे 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को फांसी पर चढ़ा दिया गया। युद्ध के कारण फ्रांस आर्थिक संकट से घिर गया था। इतने युद्ध हुए, लगातार युद्ध चलते रहे, जिस वजह से फ्रांस की जो आर्थिक स्थिति थी वो काफ़ी कमज़ोर हो गई थी और हर चीज़ की कीमतें काफ़ी बढ़ गई थी, अनाज काफ़ी महंगे हो गए थे। अमीरों से कर्ज वसूलने का नियम बनाया गया। जैकोबिनों ने पेरिस की भीड़ और कम्यून की सहायता से कन्वेंशन पर आक्रमण कर सत्ता पर अधिकार कर आतंक के राज्य की स्थापना की। आतंक के राज्य की स्थापना कैसे हुई? पेरिस के भीड़ और कम्यून की सहायता से जो जैकोबिन थे वे आक्रमण कर सत्ता पर अधिकार कर लिए और ऐसे में आतंक के राज की स्थापना हो गई। आतंक के राज्य की स्थापना के साथ साथ ही फ्रांस एक बार पुनः अव्यवस्था का शिकार हो गया। क्योंकि एक बार तो सत्ता आई थी तीसरे स्टेट के हाथ में और उसके बाद जो जैकोबिन था उसके उसने क्या किया, पेरिस के भीड़ पर, ठीक है, और कम्यून की सहायता से आक्रमण कर सत्ता पर पुनः अधिकार कर लिया और इस तरीके से वहाँ पे आतंक का राज एक बार फिर से स्थापित हो गया। देखिए, रॉबिस्पियर के नेतृत्व में इसकी स्थापना की गई। जो आतंक का राज स्थापित हुआ उसका जो नेतृत्व किया था वो रॉबस्पियर द्वारा हुआ था, वही प्रमुख नेता था। इसमें क्रांतिकारी जन सुरक्षा की स्थापना की गई थी और जो कोई जैकोबिन्स के विरुद्ध काम करता उसे मृत्युदंड दिया जाता था। जुलाई सत्रह सौ चौरानवे में रोबेस्पियर कैद कर लिया गया और फांसी दे दी गई उसे। इसी के साथ आतंक के राज की समाप्ति हो गई। मतलब ये जब तक था तब तक आतंक का राज बना रहा और जैसे इसको फांसी दी गई सत्रह सौ चौरानवे में, वैसे ही आतंक का राज समाप्त हो गया। आतंक के राज के बाद उदारवादी नेताओं ने देश की सत्ता संभाली और आतंक राज की व्यवस्थाओं को भंग किया। जितने भी रोबेस्पियर द्वारा नियम बनाए गए थे आतंक के राज की स्थापना के लिए, उन सबको उदारवादी नेताओं ने समाप्त कर दिया और शासन, जो आतंक का शासन था उसके दौरान लगाए गए मूल्य और पारिश्रमिक पर से नियंत्रण उठा लिया गया। मतलब जो भी इनके द्वारा नियम बने थे आतंक को स्थापित करने के लिए, वो सारी चीज़ें रद्द कर दी गई। अब हम लोग देखेंगे नेशनल कन्वेंशन के महत्वपूर्ण कार्य। इन्होंने नेशनल कन्वेंशन द्वारा कौन-कौन से महत्वपूर्ण कार्य किए गए थे, जिसमें पहला था राष्ट्रीय शिक्षा नीति अपनाई गई और फ्रेंच को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया।
एक तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति अपनाई गई और फ्रेंच को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया। दूसरा था जो गुलामी प्रथा थी उसको समाप्त कर दिया गया तथा ऋण न चुकाने पर जेल जो भेजने की व्यवस्था थी उसे भी समाप्त कर दिया गया। सबसे बड़े पुत्र को ही उत्तराधिकार देने का कानून समाप्त किया गया। इसके पहले जो नियम था कि सबसे बड़ा पुत्र ही उत्तराधिकारी होगा, उसको नेशनल कन्वेंशन के द्वारा समाप्त किया गया। अब एक और महत्वपूर्ण कार्य हुआ था कि राजतंत्र को समाप्त कर गणतंत्र की स्थापना किया गया और इसके लिए एक नया पंचांग कैलेंडर 22 सितंबर सत्रह सौ बानवे लागू किया गया। और है माप तौल की नई पद्धति, जो माप तौल की नई पद्धति थी ग्राम, लीटर, मीटर, उसकी शुरुआत हुई। और कालाबाजारी रोकने के लिए राशनिंग व्यवस्था लागू की गई। मुआवजा देने की नीति समाप्त कर दी गई। आयकर और युद्ध कर भी लगाए गए। अब देखिए, एक कर लगाया गया जो आयकर और युद्ध कर भी लगाया गया। अब बच्चों, इससे संबंधित, इस वर्कशीट से संबंधित कुल चार प्रश्न हैं जो आपको करने हैं। उसमें पहला है, फ्रांसीसी क्रांति से अन्य यूरोपीय शासक क्यों परेशान थे? तो क्यों परेशान थे? देखिए, क्रांतिकारियों ने सत्रह सौ बानवे में घोषणा कर दी कि फ्रांस का गणतंत्र स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व पर आधारित है। तो इससे क्या हुआ कि इस घोषणा से यूरोप के निरंकुश शासक भयभीत हो गए। इस क्रांति के प्रसार को रोकने के लिए फ्रांस के विरुद्ध इंग्लैंड, हॉलैंड, ऑस्ट्रिया और प्रशा के शासक एकजुट हो गए और उन्होंने मिलकर कई जगहों पर फ्रांस को पराजित किया था। दूसरा क्वेश्चन है, रोबेस्पियर कौन था? तो रोबेस्पियर जैकोबिन दल का प्रमुख नेता था। हाँ, तीसरा क्वेश्चन है, आतंक का राज्य क्या था? तो इसको हम लोग देखते हैं। देखिए, युद्ध के कारण फ्रांस आर्थिक संकट से घिर गया था, कीमतें बढ़ गई थी, अमीरों से कर्ज वसूलने का नियम बनाया गया। जैकोबिनों ने पेरिस की भीड़ और कम्यून की सहायता से नेशनल कन्वेंशन पर आक्रमण कर सत्ता पर क्या किया, अधिकार कर लिया और उसी के साथ आतंक आतंक के राज की जो है स्थापना कर दी। चौथा क्वेश्चन है, नेशनल कन्वेंशन के महत्वपूर्ण कार्य कौन-कौन से थे? तो देखिए, सबसे पहला काम तो इसने था कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति अपनाई गई थी और फ्रेंच को राजभाषा या राष्ट्रभाषा घोषित किया गया था।
और दूसरा था कि जो गुलामी प्रथा थी उसको समाप्त किया गया और ऋण न चुकाने वालों को जेल भेजने की व्यवस्था भी समाप्त की गई थी, ठीक है। और जो इसे सबसे बड़ा पुत्र ही उत्तराधिकारी होगा इसको रद्द किया गया, ठीक। और जो काम किया गया था, देखिए राजतंत्र को समाप्त कर गणतंत्र की स्थापना की गई थी, माप तौल की नीति अपनाई गई थी, ठीक है। और काला बाजार, काला बाजारी रोकने के लिए राशनिंग व्यवस्था शुरू की गई थी और दो कर लगाए गए थे, आय कर और युद्ध कर, ठीक है। ये नेशनल कन्वेंशन के महत्वपूर्ण कार्य थे। तो मुझे उम्मीद है बच्चों आज की वर्कशीट आप सबको अच्छी लगी होगी। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।